नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की शादी इस वक्त काफी सुर्खियों में बनी हुई है। देशी नहीं बल्कि विदेशों से भी मेहमान इस शादी में शामिल हुए हैं। बता दें कि राजनेता, उद्योगपति, अभिनेता और क्रिकेट जगत के तमाम बड़े हस्तियों ने अपनी उपस्थिति इस शादी में दर्ज कराई। लेकिन वहीं सबसे ज्यादा हैरान करने वाला नजारा ये रहा कि जिस विपक्षी पार्टी ने सबसे ज्यादा अडानी अंबानी के मुद्दे पर देश के प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी को घेरा, वही विपक्षी दल के कई बड़े नेता को जब इस शादी में शामिल होने के लिए निमंत्रण पत्र भेजा जाता है तो वो बिना देर किए इस शादी में शामिल होने के लिए पहुंच जाते हैं। और इसमें सबसे पहला नाम आता है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की। आपको बता दें कि मुकेश अंबानी अपने छोटे बेटे के अनंत अंबानी की शादी को लेकर लालू परिवार को आमंत्रण पत्र भेजते हैं और उसके बाद पूरा लालू परिवार प्राइवेट प्लेन से पटना से मुंबई रवाना हो जाता है, जिसमें लालू यादव, उनकी पत्नी राबड़ी देवी, दोनों बेटे तेजस्वी यादव, Tej Pratap Yadav, बेटी मीसा भारती, रोहिणी आचार्य और बहू राजश्री शामिल है। तमाम पूरा परिवार यहाँ से निकल जाता है। लेकिन ये वही लालू परिवार है जब एक समय पर तेजस्वी यादव अपने तमाम रैलियों में पीएम मोदी को अडानी और अंबानी के मुद्दे पर घेरते हैं, उन पर आरोप लगाते हैं। विपक्ष के सबसे बड़े नेता राहुल गांधी अक्सर पीएम मोदी पर यह आरोप लगाते हैं कि उन्होंने सिर्फ अपने दो उद्योगपति मित्र अंबानी और अडानी को बढ़ावा दिया है, सिर्फ उनके लिए उन्होंने काम किया है, जितने भी लाभ है उन्होंने सिर्फ इन दो उद्योगपतियों को पहुंचाया है। तेजस्वी यादव ने भी अक्सर अपनी रैली में इस बात की चर्चा की है, लेकिन वही तेजस्वी यादव अपने पूरे परिवार के साथ उसी अंबानी के शादी में पहुंच जाते हैं। आपको बता दें कि लालू यादव के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर दो तस्वीरें साझा की है। एक में वो अनंत अंबानी के साथ नजर आ रहे हैं, हम आपको तस्वीर भी साथ ही दिखाएंगे जिसमें तेजस्वी यादव भी नजर आ रहे हैं और वो कैप्शन में लिखते हैं कि भाई अनंत को शादी की बधाई। दूसरा तस्वीर भी Tej Pratap Yadav शेयर करते हैं जिसमें वो अभिनेता रजनीकांत, रितेश देशमुख और उनकी पत्नी जेनेलिया के साथ नजर आते हैं और Tej Pratap Yadav कैप्शन देते हैं स्टार विथ स्टार्स। ये वही Tej Pratap Yadav हैं जब एक समय में खुद ट्वीट करके वो अंबानी और अडानी को गाली देने का काम करते थे, पीएम मोदी पर आरोप लगाते थे। अब वही Tej Pratap Yadav ट्वीट करके अंबानी की फैमिली की शादी फंक्शन में जो वो शामिल हुए हैं उसका वो तस्वीर साझा करते हैं, शादी की बधाई देते हैं, अभिनेताओं के साथ तस्वीरें साझा करते हैं और कैप्शन देते हैं स्टार विथ स्टार्स।
यानी कि राजनीति में कब क्या हो जाए शायद ही कोई जानता है, बोलता कुछ और है, लोग करता कुछ और है। राजनीति में जो दिखता है असल में वो होता नहीं और जो होता है वो शायद दिखता नहीं है। वहीं आपको बता दें कि अब सत्ता पक्ष के भी तमाम नेता इस पर निशाना साध रहे हैं। जदयू नेता ने भी इस पर कटाक्ष किया है और उन्होंने लालू परिवार पर तंज कसते हुए कहा है कि जिस तरीके से पूरा लालू परिवार मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी के शादी में शामिल होने के लिए मुंबई जाता है, ऐसे में आप इनकी कथनी और करनी पर गौर कीजिएगा। यानी कि बोलने के लिए कुछ और है और करने के लिए कुछ और है। एक टाइम पर ये आरोप लगाएंगे, वो भी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कि ये सिर्फ मुकेश अंबानी और गौतम अडानी को इन्होंने बढ़ावा दिया है, सिर्फ दो उद्योगपतियों के लिए पीएम मोदी ने सोचा है, उन्हें देश से प्यार नहीं है। और वही मुकेश अंबानी जब अपने बेटे के शादी का न्योता देते हैं तो बिना लालू परिवार एक समय एक क्षण भी देर किए पहुंच जाता है। आपको बता दें कि शादी में न केवल विपक्ष से लालू यादव और उनका परिवार ही पहुंचा है, बल्कि सपा मुखिया अखिलेश यादव भी अपने परिवार के साथ उस शादी में शामिल हुए थे। तस्वीरें भी निकलकर सामने आई है, जिसके बाद लोग लगातार विपक्ष को टारगेट कर रहे हैं कि जब विपक्ष को इतना ही तकलीफ था, अडानी और अंबानी से पीएम मोदी को घेरते थे, भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाते थे, फिर ऐसे में बिना समय गवाए विपक्ष के नेता इस शादी में कैसे शामिल होने के लिए मुंबई पहुंच जाते हैं। हालांकि इस पर आपकी क्या राय है, आप क्या अपनी सोच रखते हैं, कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय भी अवश्य लिखें। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ek news 24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे फेसबुक चैनल को फॉलो कर ले। धन्यवाद।